दोस्तों, एक तरफ जहां पे यूक्रेन के लड़ाई को लेकर रशिया परेशान है, मतलब एक तरीके से रशिया यूक्रेन के लड़ाई में लिप्त है और व्यस्त है, तो वहीं पे दूसरे तरफ अब Bangladesh भी धीरे धीरे करके रशिया के लिए सरदर्द बनते जा रहा है। और दोस्तों, मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इन दिनों दोनों देशों के बीच के जो संबंध है वो अच्छा नहीं चल रहा है। और दोस्तों, एक तरफ जहाँ पे संबंध में दरार आ रहा है, तो इसी बीच Bangladesh जैसे देश के द्वारा रशिया जैसे बड़े और ताकतवर देश से पंगा ले लिया गया। और दोस्तों, ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि हाल ही में रशिया के एक मालवाहक जहाज को Bangladesh ने अपने बंदरगाह में रोकने से मना कर दिया गया। हालांकि दोस्तों, इसका प्रतिक्रिया रशिया से भी आया और इस घटना के बाद रशिया के द्वारा Bangladesh के राजदूत को बुला के अपने आपत्ति को दर्ज किया गया। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि Bangladesh के इंडिपेंडेंट के बाद से ही, मतलब 1971 से लेके अब तक Bangladesh का जो रिश्ता रशिया के साथ रहा वो काफी बेहतर रहा। इवन दोस्तों, Bangladesh के इंडिपेंडेंट के दरमियान भी रशिया के तरफ से भारत को काफी मदद किया गया और इसी कारण Bangladesh रशिया के काफी नजदीक भी रहा। पर अचानक से Bangladesh के तरफ से रशिया के मालवाहक जहाज को अपने बंदरगाह में रुकने का अनुमति ना देके एक तरीके से Bangladesh के द्वारा अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मारा गया, या फिर कह सकते हैं कि अपने ही सर मुसीबत मोड़ ली। क्योंकि दोस्तों, Bangladesh फिलहाल ऐसे पोजीशन में नहीं है कि वो रशिया को नाराज कर सके, क्योंकि Bangladesh फिलहाल आर्थिक तंगी से गुजर रहा है और इकोनॉमिकल ऐसे सिचुएशन के दरमियान Bangladesh को भी अन्य विकासशील देशों के जैसे रशिया के सस्ता तेल का आवश्यकता है। अब दोस्तों, Bangladesh के तरफ से उठाया गया ये जो कदम है ये अब दोनों देशों के बीच के रिश्ते को काफी नुकसान भी पहुंचा है और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि Bangladesh का जो रशिया से तेल खरीदने का इरादा है उसके ऊपर भी ये चोट पहुंचाया है। पर दोस्तों, यहाँ पे बड़ा सवाल ये है कि Bangladesh के तरफ से अचानक से ऐसा कदम क्यों उठाया गया, जो Bangladesh हमेशा से ही ऐसे इंटरनेशनल मुद्दों से अपने आप को दूर रखता है और एक तरीके से निरपक्षता के साथ अपने ही डेवलपमेंट के ऊपर फोकस लाता है, वो अचानक से रशिया को नाराज करने क्यों गया। अब दोस्तों, इस घटना का शुरुआत तो पिछले साल के नवंबर महीने में ही हुआ था, जब रशिया के एक मालवाहक जहाज उर्सा मिर्जा ने Bangladesh के रूपपुर परमाणु विद्युत केंद्र के लिए सामान को लेकर रशिया से रवाना हुआ। और दोस्तों, इसके एक महीने के बाद मतलब दिसंबर महीने में ये जहाज बंगाल के खाड़ी तक पहुंच गया। लेकिन दोस्तों, रशिया के और यूक्रेन के लड़ाई के कारण अमेरिका के द्वारा रशिया के 69 शिप्स के ऊपर प्रतिबंध लगाया गया और दोस्तों इन 69 जहाजों में उर्सा मिर्जा भी शामिल था। अब दोस्तों, इसी कारण से ही Bangladesh के द्वारा इस जहाज को अपने मोंगला बंदरगाह में आने का अनुमति नहीं दिया गया। वैसे अगर देखा जाए तो ये जहाज Bangladesh के ही सामान को लेके आ रहा था और वो भी इतना महत्वपूर्ण सामान जो Bangladesh के भविष्य को बदल सकता था। पर Bangladesh के द्वारा अमेरिका के लगाए हुए प्रतिबंधों को माना गया और रशिया का साथ छोड़ दिया गया। हालांकि दोस्तों, बंगाल के खाड़ी में जब ये जहाज प्रेजेंट था तब इस जहाज ने रशिया में रिटर्न नहीं हुआ, बल्कि इसके बदले भारत के जो हल्दिया पोर्ट है वहां पे जाके अपने सामान को खाली किया। और भारत के तरफ से भी ये साफ कर दिया गया कि भारत केवल मात्र यूनाइटेड नेशन के द्वारा लगाया हुआ प्रतिबंधों को ही मानेगा और किसी एक देश या इंडिविजुअल के तरफ से अगर किसी अन्य देश या इंडिविजुअल के ऊपर कोई प्रतिबंध लगाया जाता है तो भारत उसे मानने के लिए मजबूर नहीं है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को समझ आ गया होगा कि भारत के तरफ से Bangladesh का भी मदद किया गया और एक तरीके से रशिया का भी मदद किया गया, क्योंकि दोस्तों ये सामान अगर रशिया रिटर्न पहुंच जाता तो इससे Bangladesh के जो रूपपुर पावर प्लांट है उसके बनने का सपना टूट जाता और साथ ही साथ रशिया को भी इसे लेके एक तरीके का नुकसान होता। पर भारत में उतरने के बाद सामान जमीनी रास्तों से Bangladesh पहुंच सकता है और Bangladesh के रूपपुर के जो पावर प्लांट है उसका सपना भी पूरा हो सकता है। हालांकि दोस्तों इस घटना के बाद रशिया के तरफ से रशियन विदेश मंत्री का बयान आया और उनके द्वारा कहा गया कि इस घटना के बाद Bangladesh के राजदूत को तलब भी किया गया है। इवन इसके अलावा बयान में ये भी बताया गया है कि Bangladesh के तरफ से रशिया के जहाज को बंदरगाह में ठहरने का जो ठहरने का जो अनुमति नहीं दिया गया, ये दोनों देशों के ऐतिहासिक और मैत्रीपूर्ण जो रिश्ता है उसके लिए सही नहीं है। इससे दोनों देशों के बीच में जो अलग अलग क्षेत्रों में सहयोग चल रहा है उसमें नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। इवन पिछले हफ्ते तो Bangladesh के अंदर रशिया के जो एम्बेसी है उनके तरफ से भी एक प्रतिक्रिया देते हुए बताया गया कि अमेरिका के द्वारा जो रशिया के 69 जहाजों के ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है उसे Bangladesh के तरफ से माना जा रहा है और इसे मानते हुए Bangladesh के द्वारा इन जहाजों को अपने बंदरगाह में आने का अनुमति नहीं दिया जा रहा है। रशिया के विदेश मंत्रालय के प्रतिवक्ता मारिया जकारोवा के तरफ से अपने बयान में ये भी बताया गया है कि Bangladesh के तरफ से असल में ये जो डिसीजन लिया गया है ये अमेरिका के दबाव के कारण लिया गया है और अमेरिका के द्वारा प्रतिबंध लगाने का जो धमकी दिया गया है उसे देखते हुए Bangladesh इस तरीके से बिहेव कर रहा है। वहीं पे रशिया के विदेश मंत्रालय के और एक प्रवक्ता की तरफ से अपने बयान में बताया गया है कि Bangladesh रशिया का एक पक्का दोस्त है, मतलब अभी भी रशिया इन हरकतों के बावजूद Bangladesh के साथ छोड़ने के लिए तैयार नहीं है और नहीं चाहता है कि Bangladesh जैसे देश रशिया से संपूर्ण रूप से कट जाए। पर दोस्तों यहाँ पे जो Bangladesh की तरफ से हरकत किया गया है ये एक तरीके से धोखाधड़ी के ही बराबर है, क्योंकि जब Bangladesh अपने स्वतंत्रता का लड़ाई लड़ रहा था और पाकिस्तान के जुल्म के विरुद्ध लड़ रहा था तब Bangladesh को रशिया के तरफ से ही समर्थन दिया गया था। इवन इस लड़ाई के बाद यूनाइटेड नेशन में Bangladesh के मान्यता को लेकर भी तब रशिया के तरफ से भूमिका निभाया गया और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि Bangladesh के इंडिपेंडेंस में भारत का जितना हाथ है उतना नहीं तो उससे थोड़ा कम हाथ रशिया का भी है। पर उस लड़ाई के दरमियान अमेरिका के तरफ से पाकिस्तान का समर्थन किया गया था और लड़ाई में भारत को रोकने के लिए या फिर कहे तो Bangladesh के इंडिपेंडेंट को रोकने के लिए अपने सातवां बेड़ा भी भेजा गया था। और दोस्तों इस बेड़े को अगर कोई एक देश ने रोका था तो वो था रशिया। और ऐसे में दोस्तों इतने सारे कुछ रशिया के द्वारा करने के बावजूद इवन Bangladesh जैसे देश को परमाणु ऊर्जा से मालामाल करने के प्रयास को चलाने के बावजूद Bangladesh के तरफ से अमेरिका का ही साथ दिया गया, जो एक तरीके से धोखाधड़ी ही है। हालांकि अभी भी रशिया की तरफ से ये बताया जा रहा है कि जहाज को अनुमति ना देने के कारण रिश्तों में उस तरीके का असर नहीं पड़ेगा, मतलब रशिया की तरफ से अभी भी Bangladesh को मौका देने का बात कहा जा रहा है। लेकिन जिस तरीके से Bangladesh रशिया के खिलाफ अमेरिका के रणनीतियों के तहत आगे बढ़ रहा है या फिर अमेरिका का समर्थन में आगे बढ़ रहा है, इससे मुझे नहीं लगता है कि ऐसे हरकतों को रशिया के द्वारा लंबे समय तक बर्दाश्त किया जाएगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि रशिया इसके विरुद्ध क्या प्रतिक्रिया दे सकता है, कमेंट करके जरूर बताइए। आज का वीडियो यही पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।